नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट है 25 जनवरी और मैंने आप लोगों के सारे जितने भी कमेंट्स हैं उन पर रिप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। मेरा नाम है आयुषी और मैंने आपके अपनी पूरी जो है पर्सनल आईडी से सारे आपको रिप्लाईज भी करे हैं, जिसका जो भी डाउट है उसके हिसाब से मैंने उसको रिप्लाई करा है। And I will definitely try कि मैं हर रोज जो आपके डाउट्स होते हैं उनको आपको रिप्लाई करके बता सकूं कि क्या-क्या आपके यहाँ पर आपको पढ़ने हैं, इंपॉर्टेंट चीजें क्या है। तो जुड़े रहिए, पूरा हम आगे यहाँ पर देखते जाएंगे, समझते जाएंगे इसमें सारी चीजों को। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। और हमारे जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं सबसे पहले हम उनको स्टार्ट करते हैं। हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स में सबसे पहला आर्टिकल है बुद्धिज्म और इंडियन हेरिटेज साइट, फिर है Ahom burial site, India Maldives के रिलेशंस, हाइब्रिड इम्यूनिटी, एक्सोप्लैनेट्स और एक्सपोर्ट लेड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। चलिए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन से या फर्स्ट आर्टिकल से स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल कहता है कि अगर हम पहले के युग की बात करें तो यहाँ पर जो है हाल ही में अगर हम देखें अभी तो खुदाई करने पर बंगाल के अंदर जो भरतपुर एरिया है वहां पर बौद्ध मठ के जो है कुछ अवशेष, जो पुरानी चीजें होती है ना, वो प्राप्त हुई है यहाँ पर। तो क्या है ना कि भरतपुर एक एरिया, देखो भरतपुर एरिया राजस्थान में भी है तो कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पर अभी रिसेंटली भरतपुर एरिया में जो पक्ष-, पश्चिम बंगाल का रीजन है वहां पर जो है ये देखा गया है, वहां पर एक्सकवेशंस, एक्सकवेशंस क्या होते हैं, कुछ खुदाई करने पे वहां पे चीजें मिलना, और उसको ये समझ में आता है उस चीजों को देख के कि वो जो है वो बुद्धिज्म से जुड़ी हुई काफी इंपॉर्टेंट है। पहले भी साइट की खुदाई की जा चुकी है 50 साल पहले 1972 में, 1975 में भी, और उसके बाद 50 वर्षों तक कोई भी यहाँ पर जो है, अ, जो खुदाई है वो की नहीं गई है। और अभी ही रिसेंटली जितने भी हमारे पुरातत्वविद हैं, जो भी हमारे आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने यहाँ पर ये चेक करा, उनको क्या मिले हैं वहां पर, काले और लाल बर्तनों को वहां पर उनको देखा गया है। ठीक है, तो बुद्धिस्ट साइट हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाएगी।
और ये कहाँ पे बनी है? दामोदर रिवर। सब जानते हैं दामोदर रिवर को। दामोदर नदी ये वही नदी है जिसको क्या कहा जाता है, जिसको हम सौरो ऑफ बंगाल के नाम से भी जानते हैं, जिसको कवर अप करने के लिए करीब करीब यहाँ पर काफी सारे जो है डैम्स बनाए गए हैं ताकि इससे जितना भी पानी आता है वो कंट्रोल किया जा सके। आप लोग भी जानते हैं सौरो क्यों कहा जाता है, जैसे बिहार के सौरो किसको कहा जाता है, कोसी नदी को। सेम उसी प्रकार से इसको भी यही सौरो के रूप में जाना जाता है, दुख के रूप में जाना जाता है बेसिकली। ठीक है भाई। फिर इसके बाद यहाँ पर जो हमारे बौद्ध हैं, बौद्ध या बुद्ध हैं, उनकी मुद्राएं यहाँ पर देखने को मिली गई हैं। जैसे एक अगर मैं मुद्रा की बात करूं, देखो आपका ये क्वेश्चन एंशिएंट हिस्ट्री में बन सकता है, इसलिए मैं ये इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, प्लीज इसको लर्न कर लीजिएगा। ये match the following ancient history में आपका इससे क्वेश्चन बन सकता है। जैसे अभय मुद्रा, अभय का मतलब क्या होता है, आप जो किसी से डर नहीं रही है, है ना, आप में निर्भयता है, आप किसी से डर नहीं रही हो, तो इसका मतलब सुरक्षा, शांति, परोपकार और भय को दूर करने के लिए उनकी एक मुद्रा है। फिर है धर्म चक्र मुद्रा। इस धर्म चक्र मुद्रा में क्या होता है, धर्म चक्र मुद्रा क्या कहती है कि जब धर्म चक्र परिवर्तन आप लोगों को याद है, ये उससे जुड़ा हुआ है जब बुद्ध ने यहाँ पर एनलाइटनमेंट, ज्ञान की प्राप्ति कर ली थी और उसके बाद पहला जो अपना उन्होंने लेक्चर दिया था जिसको हम क्या कहते हैं, सेरमन। इनका फर्स्ट सेरमन सारनाथ में हुआ था, इसलिए आप सबको जानते भी सारनाथ पिलर की क्या इंपॉर्टेंस है। और उस टाइम पीरियड को हम क्या कहते हैं, धर्म चक्र परिवर्तन, पहिए का घूमना, ये उसी क्षण का एक प्रतीक के रूप में जाना जाता है। मैं बिल्कुल ये कोशिश कर रही हूँ कि आपको जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों के मिक्सचर में समझाऊं, ऐसा आपको बिल्कुल भी ये कोई प्रॉब्लम ना हो कि इंग्लिश हिंदी का कोई इशू है। मैं दोनों ही एस्पेक्ट में आपको पूरा टॉपिक समझा रही हूँ। फिर इसके बाद यहाँ पर आता है भूमि स्पर्श मुद्रा। भूमि स्पर्श का मतलब क्या है कि जो बुद्ध है वो यहाँ पर पृथ्वी को छू रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने यही, जब बुद्ध ने यहाँ पर ज्ञान प्राप्त किया था बहुत ही पेड़ के नीचे, तब की ये मुद्रा है, उसके लिए कहा जाता है। फिर है वरद मुद्रा। जब यहाँ पर ऐसा वरद का मतलब यहाँ पर है कि बुद्ध जो है वो यहाँ पर उनको भेंट की जा रही है, उनका स्वागत किया जा रहा है, दान, करुणा और ईमानदारी का ये प्रतीक के रूप में शामिल हो रहा है। फिर आती है ध्यान मुद्रा, वो आप समझ सकते हैं जब ध्यान एकीकृत करना इसको कहते हैं। कर्ण मुद्रा, ये वो मुद्रा है जब यहाँ पर राक्षसों का संहार करा है और बीमारी, नकारात्मक जो हमारे विचार आते हैं, हमें बाधा डालते हैं, ये उन सबका संहार करने के लिए इस मुद्रा के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। फिर है वज्र मुद्रा, ये मुद्रा जो है ज्ञान की प्राप्ति का एक प्रतीक के रूप में जानी जाती है। तो इस प्रकार से काफी सारी मुद्राएं हैं यहाँ पर जो इसमें जानी जाती है। ये आप पिक्चर्स देख सकते हैं। ये पिक्चर्स कहाँ से आई हैं? जो वो जो आप जहाँ पे जो मूर्तियाँ देखी गई हैं उसमें बुद्ध के कुछ हैंड जेस्टर्स, यहाँ पर हैंड जेस्टर्स जो होते हैं ना वो यहाँ पे देखे गए। अभय के लिए ये है, ध्यान के लिए, कर्ण के लिए ऐसे हाथों को मोड़ना, अभय में इस तरीके से ध्यान बैठना, तो ये सब जो मुद्राएँ हैं ना, इन मुद्राओं की हेल्प से ये सर्च किया गया है कि उन्होंने इस इस चीजों को यहाँ पर डिपिक्ट किया है। ठीक है, सो आपसे क्वेश्चन कैसे बनेगा बुद्ध बुद्धिज्म के ऊपर, इनकी जो मुद्राएँ हैं वो आपका प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट बन जाएँगी कि इन मुद्राओं के बारे में आपको ये बताना है मैच द फॉलोइंग है ना, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है ना, तो बस ये याद रखना है इसमें। देन आता है हमारा second article, Ahom burial site. Ahom जो है यहाँ पर उनको जो है यूनेस्को की जो विश्व धरोहर स्थल होते हैं, यूनेस्को हेरिटेज साइट, उनकी शीशो शी, शीर्ष में शामिल होने की उनको होड़ है, अभी मिला नहीं है। भारत की तरफ से अभी सिर्फ चालीस ही ऐसी साइट है जिसको ये दर्जा प्राप्त है, अभी मिला नहीं है दर्जा, पर आगे चल के मिल भी सकता है। सेंटर ने डिसाइड किया है कि अहोम का जो सेंटर है उनको हम यहाँ पे देंगे। अहोम कहाँ पे, आप लोगों के अहोम सुनते ही आपके दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए, मैं असम की बात कर रही हूँ, असम का जो क्षेत्र है मैं उसकी बात कर रही हूँ। तो यहाँ पर अभी नॉर्थ ईस्ट में से किसी को यहाँ पर नहीं मिला है। देखो ये स्टेटमेंट जो सेकंड वाली लिखी हुई है ना, ये आपके एग्जाम में सीधा एक स्टेटमेंट की फॉर्म में बन सकता है, तो इसलिए वाली साइट यहाँ पर मैंने ढूंढ करके निकाली कि क्या कोई नॉर्थ ईस्ट में मिला हुआ है। देखिए नहीं, चालीस हैं भारत के अंदर बिल्कुल बेशक है, पर नॉर्थ ईस्ट में एक भी नहीं। तो यहाँ पर असम की ये जो अहोम है ये है क्या चीज? अहोम में जो ताई अहोम समुदाय है उनके यहाँ पर जो टीले थे, उनके यहाँ पर दफनाने की जो परंपरा थी उनके दाह संस्कार के बाद जो है, आपको पता है कि अहोम शासकों ने बाद में जाके दाह संस्कार को अपनाया है, उससे पहले जो है दफनाना ही वो शुरू करते थे, तो वो ही साइट को कहते हैं अहोम ब्यूरियल साइट के रूप में इसी को जाना जाता है। ठीक है, तो ये इसी प्रकार से इसका याद रखिएगा। और उसके अलावा यहाँ पर जो है ये चराई देव जो है रीजन, चराई देव, जिसमें शाही कब्रें बनी हुई हैं, जिसमें अहोम के टीलों पर दफनाने की परंपरा यहाँ पे चलती आ रही है। और इन चराई देव मैदानों में उनके सामान के साथ अहोम राजघराने के भी कुछ अवशेष को दफना दिया गया है एक साथ। तो इस तरीके से दफनाने का पूरा कार्यक्रम यहाँ पे चल रहा है। ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ अहोम डायनेस्टी की, तो देखिए अहोम डायनेस्टी जो है वो यहाँ पर इसमें क्या क्या इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। अहोम डायनेस्टी ने यहाँ पर प्रेजेंट डे जो हमारा असम है उसको करीब करीब 600 साल के लिए यहाँ पर राज किया है। और ये ब्रह्मपुत्र वैली आप लोग जानते हैं, वहाँ पे पूरा ब्रह्मपुत्र का रीजन है, वहाँ पे पूरे ब्रह्मपुत्र के रीजन में अहोम डायनेस्टी हुआ करती थी। और जिसकी स्थापना किसने की थी, मोंग माओ ने उसकी स्थापना करी थी, जो बाद में यहाँ पर आए थे और उन्होंने फिर आगे रूल करना स्टार्ट किया था। उन्होंने करीब 600 साल तक यहाँ पे रूल करा। और आपको पता है कि उस टाइम पे मुगल साम्राज्य भी हुआ करता था। आप टाइम पीरियड देखो 2028 से 1826, तो यहाँ पर मुगल साम्राज्य भी हुआ करता था उस समय। तो, तो मुगल साम्राज्य को क्या है कि इन्होंने बिल्कुल मार गिराया एक तरीके से मुगल साम्राज्य को यहाँ पर इन्होंने टिकने नहीं दिया, ठीक है ना। उसी के साथ साथ इस वंश का जो शासन है 1826 में यांडाबो की जो ट्रीटी हुई थी ब्रिटिशर्स के साथ, उसके बाद यहाँ पे डायनेस्टी का रूल खत्म होता है। यांडाबू की ट्रीटी 1826, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है मैच द फॉलोइंग में, या ये पूछा गया यांडाबू की ट्रीटी किसके साथ की गई है, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखिएगा, अहोम पॉपुलेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। आसाम के काफी सारे डिस्प्यूट चल रहे हैं, उनके साथ वाली जो यहाँ पर स्टेट्स हैं उनके साथ काफी सारे डिस्प्यूट चल रहे हैं आसपास में। लेकिन यही है कि अभी प्रेजेंटली तो चलो आप थोड़ा सा पढ़ेंगे इसके अंदर कि ये इस तरीके से ताई अहोम के नाम से इसको जाना जाता है, इनका काफी अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता था। सबसे पहले इसमें जो एक राजा थे वो रूल करते थे स्वारगादियो, सबसे पहले ये राजा यहाँ पे रूल किया करते थे जिन्होंने यहाँ पर स्टार्ट कराया है, ठीक है। अब इनको डिटेल में आपको मैं इसलिए नहीं बता रही हूँ और ज्यादा क्योंकि असम का जो पेपर आएगा ना उसमें ज्यादा डिटेल में पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको शॉर्ट शॉर्ट में पढ़ लेना है, ठीक है। इसमें इनके पास पूरा लखीमपुर, डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़ जानते हैं ना सब लोग, इंपॉर्टेंट एरिया है Dibrugarh, tea city of India के नाम से भी जाना जाता है इसको, टी सिटी चाय उगाने के लिए, ठीक है। और इनका जुडिशरी और मिलिट्री काफी अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन था, इनके पास नेवी, स्पाई, एलिफेंट, इन्फेंट्री सब कुछ था। और एक फैक्ट आपको मैं बता दूं, ये क्वेश्चन बीपीएससी में भी पूछा गया है कि कौन सी किंगडम के आर्मी के जो कमांडर इन चीफ थे आर्मी के, जिसको बोरफुकन के नाम से जाना जाता था। तो बोरफुकन यहाँ पे आर्मी की एक पोस्ट थी, तो ये आप याद रखिएगा, बोरफुकन जो है अहोम किंगडम में जाना जाता था। तो एक छोटा सा फैक्ट याद रखना, ये एक्चुअली कई बार पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको ये बताया, इसको लर्न भी रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे थर्ड आर्टिकल की तरफ। थर्ड आर्टिकल है हमारा इंडिया और मालदीव्स के रिलेशन। अभी मालदीव्स के में पोल वगैरह जो है वो 9 सितंबर को प्रेसिडेंट के इलेक्शन होंगे, और वहां पर जो है इंडिया और मालदीव्स के रिलेशंस की अगर मैं स्पेशली आज के समय में बात करूं तो काफी नई नई चीजों के रूप में वो चेंज होते रहे हैं, और अब यहाँ पर चेंजेस उसके अंदर काफी सारे आ रहे हैं। अब क्या चेंजेस है, कैसे है, वो समझ लेते हैं हम लोग। कि सबसे पहली चीज तो देखो यार, अपने आसपास का जो भी कंट्री आता है सबसे पहला उसके अंदर क्या प्रॉब्लम आता है, चाइना का इन्वेजन, चाइना की प्रेजेंस। सबसे पहला हम यही पढ़ते हैं, चाहे मैं नेपाल पढ़ाऊं आपको, मैं भूटान पढ़ाऊं, मैं बांग्लादेश पढ़ाऊं, मैं चाइना पढ़ाऊं, मैं आपको यही कहूंगी कि सबसे पहले जो है वो चाइना का का इन्वेजन जो है यहाँ पर होता है। तो अब क्या है कि मालदीव्स ने चाइना के साथ 2017 में यहाँ पर जो है एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन कर लिया था, और उसके बाद से यहाँ पर फिर दोबारा से पाकिस्तान के साथ भी साइन करा। तो उसमें हुआ क्या है कि डेट ट्रैप, जो आपको पता है ना सबने कि ऋण के बोझ के तले दब जाना, ये ऋण के बोझ के तले दबदान जब जाने के लिए यहाँ पर इनके ऊपर एक एक ये फैक्ट एक आके रह गया है। तो मालदीव का सेवेंटी परसेंट से जो अधिक विदेशी ऋण है वो चीन ने ही दिया हुआ है। तो अभी किसके अंडर मतलब पूरा किसके अंडर चल रहा है पूरा, वो चीन के अंडर पूरी बात चल रही है यहाँ पर। तो चाइना काफी कंट्रोल करेगा ना अगर उन्होंने ऋण दे रखा है तो। प्लस साथ ही साथ मालदीव में बहुत सारी चीनी कंपनियाँ जो हैं उन्होंने यहाँ पर भूमि अधिग्रहण करने का जो लैंड एक्विजिशन होती है कि भाई लैंड एक्वायर कर लेंगे, उन्होंने ये स्टार्ट कर लिया वहाँ पे करना। तो क्या हुआ है कि अब जो मालदीव है उसको भी धीरे धीरे समझ में आता जा रहा है कि भाई अब हमारी आर्थिक स्थिति और भी खराब हो सकती है और आगे चल के हम डेट ट्रैप में फंस के चाइना के अंडर होते जाएँगे, ठीक है। और उसके बाद साथ ही साथ यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वहाँ के यामीन हंगोवर, यामीन जो है उन्होंने यहाँ पर मालदीव को सबसे पहले तो उन्होंने आपातकालीन की वहाँ पे घोषणा करी। उन्होंने उसके बाद जो वहाँ की मजलिस है, मजलिस मतलब वहाँ की जो पार्लियामेंट है उसको उन्होंने यहाँ पर जो है कामकाज को रोक दिया और सारे विपक्षी जो भी हुए जो अलग से क्रिटिसाइज कर रहे हैं उनको गिरफ्तार कर लिया। और यहाँ पर इस चीज का भारत ने काफी विरोध भी किया था। इसके अलावा जो राष्ट्रपति हैं वहाँ के, उन्होंने बिना ची, चीन के साथ जो है वो और संबंध बढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है। और साथ ही साथ जो है अभी इस वजह से हमारे और उनके रिलेशन में थोड़ी खटास जो है वो देखने को मिल रही है। फिर राष्ट्रपति यामीन ने जो है यहाँ पर एक इंडिया आउट करने का अभियान यहाँ पे चलाया, जो कि बहुत ज्यादा गलत और आ, हमें इम्पैक्ट करेगा हमारे रिलेशंस को। और ये सब जो प्रोटेस्ट है यहाँ पर इनके जो है इनको यामीन जो है उनको धन शोधन के मामले में पाँच साल की सजा भी सुनाई गई थी, जिसके लिए ये बोला गया कि उनको जल्दी से जल्दी रिहाई भी मिलनी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स यहाँ पे चल रहे हैं। प्लस साथ ही साथ यहाँ पर कट्टरवाद जो है वो भी थोड़ा वहाँ पे बढ़ता जा रहा है, I S I S और देश की जो यहाँ पर इन्फ्लुएंस है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है यहाँ पर। तो आज के समय में ये भी चीजें देखने को मिल रही है। और वहाबी जो है उनका सऊदी दर्शन के समय में प्रभाव बढ़ता जा रहा है। प्लस अड्डू, अड्डू जो वहाँ का आइलैंड है, ये एटॉल्स है, सिटी है वहाँ की जो है, इसमें वहाँ पर वाणिज्य दूतावास यहाँ पे बना दिया गया है, ठीक है। इंडिया ने अप्रूव करा है कि वहाँ पर जो है अड्डू सिटी में ये एक वाणिज्य बनाया जाएगा। फिर वहाँ पर एक हेलीकॉप्टर इशू क्या है कि भारत ने मालदीव को 2013 में एक भारतीय तटरक्षक और भारतीय नौसेना द्वारा यहाँ पर हल्के हेलीकॉप्टर उपहार में दिए थे। पिछली मालदीव सरकार द्वारा इस चीज को जो हमारे सैन्य कर्मी थे उनका वीजा विस्तार को स्वीकार ना करने से भारत के हेलीकॉप्टर वापस देने के लिए कहा गया था। तो ये भी एक फैक्ट जो है वो याद रखिएगा। और अब हम चाहते हैं कि भाई हमारे रिलेशन उनके साथ अच्छे रहें, क्योंकि यहाँ पर वहाँ पे बहुत सारे आइलैंड्स हैं, आप लोग जानते हैं वहाँ पे 1200 से अधिक जो है आइलैंड्स हैं। तो अगर इतने सारे आइलैंड्स की वहाँ पे प्रेजेंस है तो हमें जरूरत है कि हम उनके साथ जो है रिलेशंस अच्छे रखें।
और साथ ही साथ हम लोग जो है अपनी ऑयल की कंडीशंस के लिए वहां पर डिपेंडेंट है। और आगे आने वाले टाइम पीरियड में जो अरब सागर के रास्ते से आने वाली जो ये खाड़ी है वहां से होते हुए गुजरते हैं, तो हमें उनकी भी यहाँ पर नीड पड़ रही है। प्लस ये सार्क का मेंबर भी है, तो यही है कि हमें सार्क की कंट्रीज के साथ थोड़े अपने रिलेशन जो है वो अच्छे बनाने पड़ेंगे। और आज के टाइम पे करीब 29,000 भारतीय जो है वहां पर रहते भी हैं, जिनमें से करीब 22,000 मॉल जो वहाँ की रीजन है वहां पे रहते हैं। और मालदीव का जो टूरिज्म आता है वो 23% सिर्फ इंडिया से ही आता है। आप भी जानते हैं, आप लोगों ने सबने इंस्टाग्राम और फेसबुक वगैरह सब यूज करते हैं, सबको पता है कि वहां पर जो है ये सब चीजें इंडिया के लोगों को टूरिज्म में बहुत पसंद है। आप लोग सब देखते होंगे हर सेलिब्रिटी कहाँ गया, मालदीव्स। हर एक पर्सन जो है अपना सेलिब्रेशन करने, वेकेशन मनाने के लिए कहाँ चले जाते हैं, मालदीव्स चले जाते हैं। पास बहुत है ना और ब्यूटीफुल भी बहुत है, तो टूरिज्म उनको वहां पे हमारे इंडिया की वजह से बहुत ज्यादा मिलता है। ठीक है भाई, तो ये याद रखिएगा, आप लोग भी जरूर जाना चाहते होंगे मालदीव्स, है ना। तो इस तरीके से इंडिया ने काफी मदद भी करी है मालदीव्स की। जैसे 2004 में जो सुनामी आई थी उन्होंने काफी हेल्प करी, 2014 में वहां पर जो पानी का संकट था वहां पे हेल्प करी, और इवन कोविड 19 के टाइम पीरियड में जब वहां पर इतना प्रॉब्लम चल रही थी तो 250 मिलियन डॉलर की जो है हम लोगों ने यहाँ पर पैसा जो है उनको यहाँ पर दिया है। वहां पे नवीन एक कार्गो फेरी की भी स्टार्टिंग करी है हमने, प्लस रक्षा मंत्रालय के लिए दो समुद्री एम्बुलेंस को भी वहां पर मुहैया करा के दी है उनको। तो काफी सारी चीजें हमने उनको कर कर दी है। ऐसा नहीं कि हम उनके लिए सब सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, उनके लिए हम बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे कि ग्रेटर मॉल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट, ये हमने स्टार्ट करा उनके साथ। ठीक है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट हम लोगों ने उनके साथ यहाँ पे बनाया है। कौन सी जगह पर बनाया? हनीमाधु में। ठीक है, वहां पर भी हमने एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट उनको विकसित करवा के दिया है। और साथ ही साथ वहां की बहुत सारी जो फाइनेंसिंग है वो भी इंडिया की तरफ से वहां पे करवाई जा रही है। कौन से आइलैंड पे करवाई जा रही है? फोकाइडो आइलैंड। तो इतनी सारी चीजें जो है यहाँ पर चल रही हैं। साथ ही साथ ये इसकी लोकेशन हमारे लिए बहुत जरूरी है, स्ट्रैटेजिक है ना, बिल्कुल इंडियन ओशन में पड़ती है, तो स्ट्रैटेजिक लोकेशन होने की वजह से हमें जरूरत पड़ जाती है कि हम उनको सपोर्ट भी करें, गिफ्ट भी करते रहें बीच में कुछ ना कुछ, और वहां पे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जो होती है, मतलब ह्यूमन की फॉर्म में जो असिस्टेंस देनी होती है वो भी हम इनको प्रोवाइड करते हैं। ठीक है भाई, तो ये था हमारा थर्ड आर्टिकल। नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारी कम्युनिटी के अगेंस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वो है संकर प्रतिरक्षण, हाइब्रिड इम्यूनिटी। हाइब्रिड इम्यूनिटी क्या होता है? अ, ये जो है एक तरीके से आपकी एक इम्यूनिटी जो आपको नेचुरल इन्फेक्शन या फिर वैक्सीन्स के अगेंस्ट, मतलब आपको एक ह्यूमन इम्यूनिटी मिल जाती है, प्रतिरक्षण करने की क्षमता मिल जाती है, जहां पे आप प्राकृतिक रूप से भी और टीकों दोनों से आप यहाँ पर जो है अपने अगेंस्ट हो जाते हो कि आपको कुछ नहीं होगा।
ठीक है, आपको क्या होगा कि आपको इन्फेक्शन कोई होता है तो आपको काफी ज्यादा यहाँ पर टीकाकरण के बाद आपको काफी हेल्पफुल महसूस होता है, और वो इन्फेक्शन वैक्सीनेशन के बाद अगर इन्फेक्शन होगा तो वो आपको बूस्टर की तरह काम कर देगा। ठीक है, आपको टीकाकरण होने के बाद एक प्राकृतिक संक्रमण होगा तो टीके की तुलना में बेहतर सुरक्षा निश्चित होगी, क्योंकि हमारा जो उस समय जो हमारी बॉडी होगी वो उस समय क्या बना सकती है, स्पाइक प्रोटीन यहाँ पे बनाने के बजाय संपूर्ण वायरस के ही विरुद्ध यहाँ पे तैयार होने के लिए तैयार है। तो ये एक कोविड जैसे हुआ ना, उसके बाद अगर इन्फेक्शन होता भी है तो हमारी बॉडी उसको उसको लड़ने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। ये उसके लिए हाइब्रिड इम्यूनिटी का नाम दिया गया है। ठीक है, हमारे पास इम्यूनिटी की अगर मैं बात करूँ, या फिर जब कोविड नाइनटीन हम महामारी से हम लोग ठीक हुए थे तब हमारे यहाँ पर स्पाइक प्रोटीन से संपर्क में आते थे तो हमारे यहाँ पे एंटीबॉडीज बनती थी। अब इसमें थोड़ा सा चेंजेस लाए गए हैं। अगर मैं अब बात करूँ इम्यूनिटी की, हमारी एक होती है एक्टिव इम्यूनिटी। जब क्या होता है कि जब कोई भी रोगाणु हमारे संपर्क में आता है तो उससे बचने के लिए हमारी बॉडी क्या तैयार करती है, एंटीबॉडी तैयार करती है ताकि हम उससे बच सकें। ठीक है, और उससे आप अगर बचना है तो आप उसके लिए नेचुरल भी ठीक हो सकते हैं या आप उसे वैक्सीन के थ्रू भी ठीक कर सकते हैं, राइट, ऐसा ही होता है ना। और एक्टिव इम्यूनिटी काफी सही रहती है, आपको जीवन काफी सही रहता है। फिर उसके बाद एक होती है नेचुरल इम्यूनिटी। ये कब होती है? वास्तविक रोग संक्रमण के माध्यम से रोगाणु के संपर्क में आने से प्राकृतिक प्रतिरक्षा आपको प्राप्त होती है। एक होती है टीका प्रेरित, वैक्सीन लगेगी तब आपको यहाँ पर जो है वो डिजीज को कम करके मार दिया जाएगा। और फिर होती है पैसिव इम्यूनिटी। ये क्या होता है? पैसिव इम्यूनिटी निष्क्रिय, जिसमें जो है जब कोई व्यक्ति अपनी स्वयं की प्रतिरक्षा प्रणाली के माध्यम से उत्पन्न करने की बजाय किसी रोग के लिए उसको एंटीबॉडी तैयार करके दी जाती है, जैसे कि एक नवजात बच्चा, वो जो अपनी माँ से मिलने वाले जो प्लासेंटा होता है उसकी से ही अपनी सारी चीजें प्राप्त करता है। ठीक है, और साथ ही साथ आपको जो है ब्लड के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, रक्त युद्ध उत्पाद, उन सब के थ्रू भी ये चीज दी जाती है। तो ये है आपका पैसिव इम्यूनिटी का कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो ये अब आप याद रखिएगा इम्यूनिटीज। अभी रिसेंटली हाइब्रिड इम्यूनिटी आ रही है, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि हाइब्रिड इम्यूनिटी का कॉन्सेप्ट कहाँ से न्यूज में है, कब से न्यूज में है, तो ये चीज आपसे पूछी जा सकती है। ठीक है, फिर हमारा कॉन्सेप्ट आता है एक्सोप्लैनेट्स का। अभी रिसेंटली ही नासा ने अनाउंस किया है कि जेम्स वेब स्पेस जो टेलीस्कोप है उसमें पृथ्वी के आकार के बर्गी ग्रह की खोज करने में वो सफल रहा है। देखो एक्सोप्लैनेट्स पता है क्या होते हैं? प्लैनेट्स तो आपको समझ में आ गया, आपको पता है एक्स का मतलब कि एक्सटर्नल, ऐसे प्लैनेट्स जो आ, हमारे सोलर सिस्टम के भी बियॉन्ड है। मतलब ऐसा नासा ने कहा है कि भाई पाँच हजार से ज्यादा ऐसे प्लैनेट्स को डिस्कवर किया गया और आज के बाद और भी ऐसे प्लैनेट्स देखने को मिलेंगे, और भी हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ पाँच हजार ही, उससे ज्यादा भी होंगे। और उनका कहना है कि हर तारे का कम से कम एक ग्रह उसकी परिक्रमा तो करता ही करता है।
ठीक है, और जुपिटर से भी बड़े और ऐसे विशाल जो है वो ग्रह देखने को मिले हैं और भी आगे। और ऐसा कहा गया कि उनका सबका जो टेम्परेचर है वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, किसी का बहुत ज्यादा हॉट हो सकता है, किसी का बिल्कुल ठंडा भी हो सकता है। ठीक है, और रिसर्चर्स जो है उन्होंने जो भी नए नए आए हैं उनको L H four seventy five B से स्टार्ट करना किया है नेम, और उसके बाद उनको नया नया नाम दिया है रेड ड्वार्फ स्टार के रूप में। तो ये सब जो है डिस्कवरीज अभी रिसेंटली की गई है। इससे फायदा क्या होता है, अगर आप इस तरीके की चीजों को डिस्कवर करते हो तो हमें सोलर सिस्टम की बहुत जानकारी मिलती है, हमें पूरा प्लैनेट सिस्टम को एक साथ इकट्ठा करने में हेल्प मिलती है। हमें ये हेल्प मिलती है कि भाई पूरा प्लैनेट सिस्टम किस तरीके से फैला हुआ है ना, हमें हमें जानने की इच्छा रहती है ना कि क्या क्या और चीजें हैं, तो वो हम इस चीज के तहत जान सकते हैं। और हमारा जो एक आंसर है क्यों, क्या, कैसे, वो भी हमें पता लगता है। प्लस हमें ये पता लगता है कि हम सिर्फ इस यूनिवर्स में अकेले हैं या हमारे जैसा कोई और भी प्लैनेट एग्जिस्ट करता है, वो सब हमें सारी चीजें पता चलती हैं। ठीक है, तो हमें ये पता चलता है कि कहाँ पर जीवन संभव है, कहाँ पर नहीं है, कहाँ पर पानी है, कहाँ पर मिट्टी है, हर चीज के बारे में जानने को मिलता है। ठीक है, और अगर किसी भी प्लैनेट पर वो इतनी दूरी पर स्थित है जहाँ पर जल प्राप्त करने की संभावना बन सकती है तो उसको गोल्डीलॉक जोन के नाम में जाना जाता है। बाकी कुछ छोटे छोटे प्लैनेट्स हैं तो उनको यहाँ पर डिस्कवर करना मुश्किल हो जाता है, उनकी ब्राइटनेस को देखना, डिस्कवर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बाकी यहाँ पे साइंटिस्ट द्वारा कोशिश पूरी की जाती है इस चीज के लिए। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्टार्स होते हैं। एक होते हैं मुख्य अनुक्रम तारा, मेन सीक्वेंस स्टार, जिसके अंदर हमारे जो मेन मेन स्टार्स है जैसे कि सन है हमारा, अल्फा सेंचुरी सबसे नियरेस्ट स्टार है हमारा, सिरस है, ये सब हमारे मेन सीक्वेंस स्टार में आते हैं, जिनका कलर, जिनका साइज वो सब वेरी कर सकता है। एक होता है red giant star. Red giant star क्या होता है, जिसके अंदर हाइड्रोजन बहुत ज्यादा होता है और उसी की वजह से वो स्टार की लाइट बनती है और वो धीरे धीरे करके उसका साइज भी बढ़ता जाता है। ठीक है, उसे कहते हैं रेड जाइंट स्टार। फिर आता है व्हाइट डॉर्फ स्टार स्टार। जब उसमें कुछ भी हाइड्रोजन नहीं होता, बिल्कुल हाइड्रोजन पूरी तरीके से समाप्त हो चुका होता है और उसके अंदर जो है बहुत कमी हो जाती है कि वो फ्यूजन रिएक्शंस कर सके, तो वो बन जाता है एक सफेद बौना तारा, व्हाइट ड्वार्फ स्टार। फिर है रेड ड्वार्फ स्टार, जो कि सबसे कॉमन है, छोटे छोटे से होते हैं ये स्टार्स, काफी सारे इसको देखने को मिले हैं छोटे छोटे से स्टार। इनकी काफी ज्यादा आई जो है वो लाइट नहीं निकलती है बाहर, तो इनको अर्थ से पता लगाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इनकी लाइट नहीं है ना उतनी ज्यादा, ये बहुत डिम से होते हैं, तो थोड़ा सा इनके आसपास प्लैनेट्स कौन से रिवॉल्व कर रहे हैं वगैरह वो सब जानना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। फिर आते हैं न्यूट्रॉन स्टार। जब भी किसी जो स्टार है उसका अगर जो एक मास है वो 1.35 और 2.1 गुना के बीच में है, सूर्य से इतना बीच में है, तो उसको वहाँ पर जो है व्हाइट ड्वार्फ नहीं बनाता, उसकी डेथ हो जाती है और फिर जो है वो एक एक्सप्लोजन की फॉर्म में बन जाता है और वो एक न्यूट्रॉन स्टार कहलाता है। ठीक है, एक ऐसा स्टार जिसके अंदर प्रॉपर तरीके से सिर्फ न्यूट्रॉन्स ही होते हैं, नाम से ही न्यूट्रॉन है, जिसमें सिर्फ आपको न्यूट्रॉन्स देखने को मिलेंगे।
ऐसे ही आते हैं हमारे सुपर जाइंट स्टार्स, महादानव, बहुत बड़े, सबसे बड़े यहाँ पर आप कह लो सन से भी डजन टाइम बड़े, तो बहुत ज्यादा बड़ा साइज हो जाता है ये, बहुत जल्दी इनकी डेथ भी होती है, जल्दी जल्दी ये खत्म भी होते जाते हैं और बहुत ज्यादा बड़े होते हैं। ठीक है भाई, तो ये सब स्टार्स के बारे में भी शॉर्ट शॉर्ट से फैक्ट्स हैं, कुछ याद रखिएगा। लास्ट टॉपिक है हमारा एक्सपोर्ट लेड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। हम लोग क्या चाहते हैं आज के टाइम पे कि हमारी जो है रोजगार का अगर सृजन हो रहा है, बढ़ रहे हैं रोजगार, तो निर्यात के ऊपर आधारित हो। निर्यात का मतलब एक्सपोर्ट हो उसके अंदर। आप भी जानते हैं कि हमारे देश में काफी इंप्रूवमेंट हो रही है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, लेकिन फिर भी शहर में रहने वाले युवाओं को उतने ज्यादा अवसर क्यों नहीं मिल रहे, ठीक है। आज भी जो एम्प्लॉयमेंट का रेट है ना वो टेन परसेंट बना हुआ है अनएम्प्लॉयमेंट का, वो काफी ज्यादा अभी भी ऐसे लोग हैं जिनको जो अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। यहाँ पर काफी सारे लोगों की एंट्री भी हुई है महामारी के बाद, बहुत से लोगों को यहाँ पर एंट्री भी हुआ है, इंक्रीज भी हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ पर चीजें सही नहीं हो पा रही है। तो क्या है कि अब इसमें हम क्या जनरेट करना चाहते हैं, एक्स्ट्रा जॉब्स को हम यहाँ पर जनरेट करना चाहते हैं। जैसे जैसे धीरे धीरे करके चीजों का विस्तार हो जाएगा तो भारत भी यहाँ पर जो है अपनी लेबर को इंक्रीज करेगा और एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करेगा। वर्ल्ड में अगर बात करूँ तो इंडिया एक्सपोर्ट काफी चीजें करता है, लेकिन क्या होता है ना कि जब आप एक्सपोर्ट ज्यादा करोगे तो बाहर की कंट्रीज आपकी कंट्री में इन्वेस्टमेंट ज्यादा करती है, ऐसा होता है ना। तो इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए चीज कर रहे हैं ताकि वहाँ की कंट्रीज भी और इन्वेस्ट करे और हमारे लोगों को यहाँ पर काम मिले। साथ ही साथ आपको अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपको बहुत अच्छा यहाँ पर क्वालिटी भी देनी पड़ेगी, आपको स्किल का डेवलपमेंट करना पड़ेगा, और उससे क्या होता है ना कि हमारे इंडिया में जो बेरोजगारी की समस्या है उसको खत्म करने में हमारे पास काफी अच्छी हेल्प हमें मिल सकती है। प्रॉब्लम क्या आती है यहाँ पर, प्रॉब्लम हमारे पास ये है कि भाई जो डिमांड है थोड़ी सी वो ठीक नहीं है, हम लोग कुछ ज्यादा ही एक्सपोर्ट सेक्टर पे जो है रिलाई करना शुरू कर दे, कर दिए हैं, अभी उतना हुआ नहीं है, उतने हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स तो आए नहीं है अभी, और मैनुअली वर्क हमारे यहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा होने लग गया है, तो वो मतलब इंडिया की लेबर मैनुअल वर्क ज्यादा करती है, थोड़ा वो कम हर करके अब मशीन आ गई है ना, मशीन पे ज्यादा अब निर्भर रहो बेसिकली, और बहुत ज्यादा पॉपुलेशन भी है हमारे यहाँ पर, तो हमारी थोड़ी सी मांग भी ज्यादा है चीजों की, तो हमें करना चाहिए, हमें आईटी मशीन्स ये सब में थोड़ा और इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और ज्यादा यहाँ पर लोगों को वो चीजें सिखानी चाहिए। तो आज के समय में जो है ये काफी एक्सपोर्ट के लिए भी काफी सारी चीजें नई नई आई हैं कि हमें किस पे ध्यान देना है। हमें श्रम प्रधान जो हमारे उद्योग है, लेबर इंटेंसिव, उन पे फोकस करना है, एफडीआई के प्रोग्राम्स को इंक्रीज करना है, नई नई क्वालिटी स्टैंडर्ड लानी है। ऐसा नहीं कि क्वालिटी आ गई खत्म, नहीं, उसमें और इम्प्रूवमेंट लेके आनी है। हम जो हम यहाँ पर स्टार्टअप्स को प्रमोट कर रहे हैं उसको और ज्यादा प्रमोट करो, एमएसएमई को और प्रमोट करो, ताकि हब बन जाए इंडिया इन चीजों का। आगे आने वाले समय में बहुत बढ़िया तरीके से सारे काम हो, नए नए समझौते करो, यहाँ पर रोजगार यहाँ पर बढ़े, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन भी ज्यादा है, हमें उनको फीड भी करना है। बहुत जरूरी है कि हम इन सारी चीजों को आगे चल के प्रमोट करें। तो ये है आपका पूरा कॉन्सेप्ट। आई होप सब लोगों को यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। आपका कोई भी डाउट होगा, I will definitely personally reply to every doubt. तो आप अपना कमेंट बॉक्स में सारी चीजें बता सकते हैं, और, और हमेशा आप जब भी आपको अच्छी लगती है वीडियो, आप लोग बिल्कुल कमेंट तो करके बताते हैं, बहुत अच्छा लगा मुझे सारी चीजें देखकर, तो वो तो आप बताते ही हैं, बट कोशिश करिएगा आपको जो भी रिस्पॉन्स हो मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिर आता है हमारे पास यहाँ पर इसी के बाद कि क्वेश्चंस देखते हैं। सार्क, अभी मैंने बताया था सार्क के बारे में। सार्क जो है जिसके हेडक्वार्टर्स काठमांडू नेपाल में सिचुएटेड है, ठीक है। यहाँ पर जो है दो, अ, इसमें कौन कौन से मेंबर्स हैं, 1985 में आए थे, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका सब शामिल हैं। और इसका जो यहाँ पर बाई द्विवार्षिक सम्मेलन था वो 2014 काठमांडू में हुआ था, और लास्ट का जो 2016 का समिट था वो ये इंडिया में इन्होंने कंडक्ट कराया था, ठीक है। तो ऐसा नहीं था 2016 का जो सार्क का समिट है वो इंडिया में नहीं हुआ था, वो पाकिस्तान में हुआ था, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, Akshay big campaign for document digitisation. Akshay big campaign जो कि डॉक्यूमेंट के लिए किया गया है, केरला का पहला ऐसा वायनाड देश, देश का पहला जिला बना है जहाँ पे सारे आदिवासी लोगों ने अपने अब जो है अपने सब अपने डॉक्यूमेंट्स की सप्लाई कर दी है। और इसके अंदर जो है उन्होंने अपना सारा चीजें, आधार कार्ड, राशन कार्ड, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र सब कुछ सबमिट करा है, जिसको डिजी लॉकर में सेव करके रख दिया गया है। तो सारी स्टेटमेंट ठीक लिखी हुई है, none of the above answer होगा क्योंकि इनकरेक्ट पूछ रहा है। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक कॉन्सेप्ट? तो ये आप लोग अपने इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को याद रखिएगा, ये सब आप लिख लीजिएगा, सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। आई होप सब लोगों को क्लियर हुआ होगा। इसी तरीके से हम और वीडियोस को भी कवर करते रहेंगे, नए नए Current Affairs को और ऐड करते रहेंगे। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।